Welcome to another video on the channel Exploring Literature with Emmi. The topic today is Tintern Abbey, a poem by William Wordsworth. So let's get started. ये है वो जगह टिंटन एबे। अब इसका टाइटल टिंटन एबे जो है, टिंटन एक विलेज है और एबे कहते हैं एक ऐसी जगह को जहाँ पर जो प्रीस्ट्स होते हैं, पादरी जो होते हैं, वो रहा करते हैं, उसको एबे कहा जाता है। टिंटन एबे, टिंटन के करीब एक एबे बनाया गया था। वर्ड्सवर्थ उस टिंटन एबे को विज़िट करता है और उसी के विज़िट के बारे में ये पोइम उसने लिखी है। इसके स्टाइल और स्ट्रक्चर की बात अगर हम करें तो ये जो पोइम है ये tightly structured in blank verse है और ये वर्स पैराग्राफ में लिखी गई है रादर देन द स्टांजा। इसमें स्टांजाज नहीं है, ये वर्स पैराग्राफ की फॉर्म में लिखी गई है और ये एक अनराइम्ड पोइम है जो कि आयम्बिक पेंटामीटर में है और इसको हम ओड भी नहीं कह सकते और ड्रामेटिक मोनोलॉग इसको कहा जा सकता है। यानी इसके ये ओड है, एपिक है, इसके बारे में हम कोई एग्जैक्ट बात नहीं कर सकते। और ये second edition of lyrical ballads में पब्लिश हुई थी। लिरिकल बैलेट्स में ये पब्लिश हुई थी जिसमें 19 पॉइंट्स जो हैं वो वर्ड्सवर्थ की थी और 4 पॉइंट्स जो हैं वो उसके फ्रेंड कॉलरिज की थी और ये उस सेकंड एडिशन की लास्ट पोइम है। अगर हम इस पोइम के themes के बारे में बात करें तो इसमें theme of memory, theme of imagination, theme of worship of nature, theme of religion और theme of beauty are the major themes. इसका एक सब टाइटल है या एक और नाम जिस पोइम का है, lines composed a few miles above the Tintern Abbey. ठीक है, और आज हम इसकी समरी जो है उसको डिस्कस करेंगे। The poem describes the beauty of the natural setting, ठीक है, beauty of natural setting and relays Wordsworth's thoughts about revisiting a place the first visited 5 years before the writing of the poem. यहाँ हमें क्या पता चलता है कि वर्ड्सवर्थ जो है उसने विज़िट किया था पाँच साल पहले भी Tintern एबो एबे को, और वो पाँच साल बाद दोबारा Tintern Abbey आया है और उसका वो जो रीविज़िट है, उस रीविज़िट रीविज़िट के बारे में वो पोइम लिखता है और उसकी मेमोरी में जो प्रीवियस विज़िट है वो भी मौजूद है, इसलिए इस पोइम में थीम ऑफ मेमोरी भी हमें नज़र आता है। इसकी सिस्टर डॉर्थी जो है वो भी इसके साथ थी और वो उसकी अडल्ट लाइफ में भी बहुत सारा टाइम उसके साथ रही। उसके बाकी बहन भाई जब उसके पेरेंट्स की डेथ हो गई उन्होंने भी उसका साथ दिया, लेकिन डॉर्थी ने उसके लिए अपनी ज़िंदगी वक्फ कर दी एंड she didn't marry. और वो उसके साथ जो है जब उसका सेकंड ट्रिप था Tintern Abbey में तो वो उस वक्त इसके साथ थी। वर्ड्सवर्थ की जो ये लाइंस हैं, lines written a few miles above Tintern Abbey, ये basically banks of the Wey जो है एक रिवर है, उस वे के रिवर बैंक पर विज़िट जब उसने दोबारा से किया तो ये उसका विज़िट हुआ था थर्टीन जुलाई सेवनटीन नाइन्टी एट में, और फिर उसने ये पोइम पब्लिश की थी सेवनटीन नाइन्टी एट में ही, ठीक है। और ये एक क्लाइमेटिक पोइम है लिरिकल बैलेड्स के अंदर। Tintern Abbey जो है वो यंग वर्ड्सवर्थ जो है उसके फर्स्ट ग्रेट प्रिंसिपल के बारे में है और मेमोरी जो प्योर मेमोरीज़ हैं उसकी उनके बारे में है, जो कि उसकी मेमोरीज़ बनी थी नेचर के साथ जब वो उसने ख़ुद को एक्सप्लोर किया था, नेचर को एक्सप्लोर किया था, नेचर का के साथ उसका एक्सपोजर हुआ था, तो उस वक्त जब चाइल्डहुड मेमोरीज़ जो हैं उनकी उसके बारे में वो बात करता है, जो कि उसके जहन में जब वो अडल्टहुड में भी है उस वक्त भी मौजूद है। वो कहता है कि वो अब बहुत अडल्ट हो चुका है, लेकिन उसकी वो जो मेमोरीज़ हैं वो बहुत अच्छी हैं, और वो अगर वो कभी सैड होता है या उसके इर्द गिर्द का माहौल सिटी लाइफ में फॉर एग्ज़ाम्पल अगर वो कभी जाता है और उसकी, क्योंकि वो सिटी लाइफ को एक अगली लाइफ कहता था और उसको वो पसंद नहीं थी, तो वो कहता है कि अगर वो कभी सिटी लाइफ में जाता है या कभी वो किसी वजह से सौरों में है या कुछ भी ऐसा, तो वो अपने आप को खुश रख सकता है उन मेमोरीज़ को रिकॉल करके। इसके बाद वर्ड्सवर्थ की सिस्टर डॉर्थी जो है उसके बारे में हमें पता चलता है जब वो बताता है कि five years have passed, five summers have passed, five winters have passed, तो इसमें थीम ऑफ मेमोरी का हमें पता चलता है कि वो पाँच साल बाद दोबारा आया और इस सब को बताने के बाद वो बताता है अपनी सिस्टर डॉर्थी को इंट्रोड्यूस करवाता है और डॉर्थी को वो एज एड्रेस करता है एज my dear friend, उसकी डियरेस्ट फ्रेंड है उसकी बहन।
और वो कहता है कि डॉर्थी जो है वो उस, उसके साथ थी जब वो वहाँ टिंटन एबे को रिविज़िट करने के लिए गया था। Lines composed a few miles above Tintern Abbey is inspired by a day spent as tourist in the area of impressive and inspiring natural beauty. अब वो वहाँ पर एक दिन जो उसने वहाँ टिंटन एबे में गुजारा, टिंटन एबे में जो उसने एक दिन गुजारा पाँच साल के बाद, वो सारी मेमोरीज़ जो उसने पाँच साल पहले वो यहाँ आया था तो तब उसने कलेक्ट की थी, उनको भी वो रिकॉल करता है और जो वो न्यू मेमोरीज़ जो उसने क्रिएट की हैं उनके बारे में भी वो लिखता है। वो कहता है कि बहुत सारे जो लवली विविड डिस्क्रिप्शंस हैं लैंडस्केप्स की, वो उसने वहाँ दी। फिर लैंडस्केप्स को उसने देखा, दरियाओं को बहते हुए देखा, दरख्तों को देखा, उन सब की वो बात करता है। और वो एक साइकोलॉजिकल और फ़िलासफ़िकल जो पोर्ट्रेट है उसके अपने इंटरनल स्टेट का, वो भी वो हमें यहाँ पर बयान करता हुआ नज़र आता है कि पाँच साल पहले जब वो आया था तब उसका इंटरनल स्टेट कैसा था, वो किस तरह से फील कर रहा था साइकोलॉजिकली, और अब वो जब यहाँ दोबारा आया है तो अब वो किस तरह फील, कैसा फील कर रहा है साइकोलॉजिकली। और वो कहता है कि ये इवोकेटिव डिपिक्शंस हैं इमेजेस की जो कि लैंडस्केप्स को देखने के बाद उसने कैप्चर किए थे with musings about his own interactions with the nature. जब उसके अपने इंटरेक्शंस हुए, वो जब उसने उनके बारे में वो बात करता है, जिस तरह के इमेजेस उसके जहन में पैदा हुए उस नेचुरल ब्यूटी को देखने के बाद, वो उनके बारे में बात करता है। और वर्ड्सवर्थ फॉर एग्ज़ाम्पल एक्सप्लेन करता है पोइम के अंदर कि is profoundly affected by his initial visit to Tintern Abbey. ठीक है, ये जो विज़िट है ये अफेक्टेड अफेक्टेड है by the initial visit of the Tintern Abbey. ठीक है, और लिटिल नेमलेस Unremembered acts of kindness and love ठीक है, वो अनरिमेंबर्ड एक्ट्स ऑफ काइंडनेस और लव के बारे में भी बात करता है। मींस अगर हम इसको दोबारा से डिस्कस करें तो समरी में वो अपने पिछले विज़िट के बारे में बात करता है। फाइव इयर्स पहले फाइव फाइव ईयर्स गुजर गए तो फाइव विंटर्स भी गुजर गए फाइव समर्स भी गुजर गए। वो यहाँ पर आया है अपनी सिस्टर के साथ, वहाँ पर उसने लैंडस्केप देखा है, यहाँ पर वो बहते हुए दरियाओं को देखता है जिनमें से पानी जो है वो बह रहा है, पानी और वो जो चश्मे हैं उनमें से बहते हुए पानी को, पानी झरनों में से बहते हुए पानी को देखता है और ट्रीज़ पे बात करता है। ट्रीज़ जो हवा चल रही है और जो इर्द गिर्द का माहौल है वो उसके बारे में बात करता है। वो अपना साइकोलॉजिकल स्टेट जो उसका पाँच साल पहले वो जब यहाँ आया था तब जो उसका साइकोलॉजिकल स्टेट था उसके बारे में बात करता है और अब जो उसका साइकोलॉजिकल स्टेट है उसके बारे में बात करता है। वो पाँच साल पहले की मेमोरीज़ को भी रिकॉल करता है और जो नई मेमोरीज़ वो अब बना रहा है, जो अब उसका एक्सपीरियंस है उसके बारे में भी बात करता है। This is all about Tintern Abbey ठीक है। और Tintern Abbey का टेक्स्ट जो है उसको आप याद करें, उसको लाइन बाय लाइन कुछ उसमें से टेक्स्ट में से लाइंस याद करें जिनको आप रेफरेंसेस के तौर पर कोट कर सकें अपने लॉन्ग क्वेश्चंस में और शॉर्ट क्वेश्चंस में भी ये जो है लाइंस आती हैं, इनको एक्सप्लेन करना होता है, पोइट का नेम और पोइम का नेम लिखना होता है, उस लिहाज से भी आप इसको प्रिपेयर करें। Thank you for watching this video. Subscribe to the channel.